आज कि इस वीडियो में बताऊंगा कि SecuGen जो SecuGen RD Service होता है उसको मुवाईल में कैसे कनेक्ट करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूं एक हमारे सस्क्राइबर का कमेंट्स आया था कि सर मुझे नहीं पता है कि हम कैसे SecuGen RD Service को अपने मुवाईल किसी भी फोन में कैसे कनेक्ट करेंगे ठीक है तो हम पूरी वीडियो में बताने वाला हूं वीडियो लास्ट तक देखिएगा कि आप SecuGen RD Service को मुवाईल से कैसे कनेक्ट करते हैं तो चलिए SecuGen RD Service ठीक है और यह मेरे पास इंस्टॉल है तो मैं इस्टॉल करूँगा और ओपन करूँगा यह ओपन हो गया देखिए इस तरह से आता है ठीक है उसके बाद हमें क्या करना होता है हमें यहां पे OTG सेटिंग्स में जाना है अब कहां जाना है सेटिंग्स में आये और यहां सर्च करेंगे OTG ठीक है और यहां OTG connection on किया यह देखिए यहां से on हो गया ठीक है अब क्या करेंगे हम यहां से आये और यहां पर आ करके यहां पर ऐसे इसको connect कर दिया हमने ठीक है connect कर दिया अब connect करने के बाद क्या करेंगे हम यह एप में आएंगे इस एप में आए हम और यहाँ पर test करेंगे test capture करेंगे ठीक है प्लीज वेट लिखा हुआ आ रहा है देखें यह आगे अब यहाँ से click किया हमने और यह finger catch कर लिया है देखें यह finger catch होगे इसी तरह से finger catch होता है ठीक है तो इसी तरह से आप भी secure chain rt service को यूज कर सकते हैं अपने mobile में ठीक है तो वीडियो पसंद आया है तो like करिए comment करिए और दोस्तों में share करिए thank you so much